Hello friends, welcome to my YouTube channel. अभी बज रहे हैं सुबह के साढ़े पाँच और सबको प्यारी सी गुड मॉर्निंग। यहाँ पे मैं दूध निकालने लग गई हूँ और आज मैंने सुबह सुबह ही व्लॉग स्टार्ट कर दिया है साढ़े पाँच के लगभग। तो यहाँ पे मैं दूध निकाल रही हूँ। मेरे साथ में अभी तरुण वरुण दोनों उठ गए हैं। तो वरुण नहीं उठा है, वरुण अभी सो रहा है, तो तरुण उठ गया है अभी। और ये रमा और राधा दोनों खड़ी है। वैसे उठ तो जल्दी जाते हैं, साढ़े चार बजे उठ जाते हैं, पर बाकी का जब बाहर तक अंधेरा रहता है ना तब तक अंदर वाला काम ख़त्म कर लेते हैं। और अभी थोड़ा उजाला हो गया था, अभी मतलब दूध निकाल रही हूँ बाहर। वैसे जो एक लीटर ही दूध देती है और राधा ज़्यादा दूध नहीं देती, इसलिए मैं छोटे बर्तन में ही दूध निकाल देती हूँ इसमें। यहाँ पे दूध निकाल दिया और अभी रमा को खोल देती हूँ। और सुबह सुबह मैंने, सुबह मतलब कि अब बोलना अच्छा नहीं लगता है, सुबह सुबह बस काम करते हो, इसीलिए मैंने बाद में मैंने सोचा कि मैं बाद में वॉइस डबिंग कर लूँगी, इसीलिए मैंने सुबह सुबह में, सुबह पता है ना आपको काम करते हैं फिर बोलते हुए वो चीज़ अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पे देखिए दूध मैंने निकाल दिया है अभी और थोड़ा सा किचन का काम और है वो मैं ख़त्म कर लेती हूँ अभी। दूध यहाँ पे मैंने अभी गर्म करने को रख दिया है और जो रात का रखा हुआ दूध था वो मैंने बच्चों के लिए अभी गर्म करके निकाल दिया है साइड में। अभी इधर इनके कॉम्प्लेन अभी ख़त्म हो रखा है तो बस अभी खाली दूध में चीनी डाल दी है थोड़ी सी और दोनों बच्चों के लिए तैयार कर दिया है। कॉफ़ी मैंने थोड़ी देर पहले ही मैंने पी ली थी कॉफ़ी, तो मेरे लिए सबसे पहले बना ली थी मैंने। जब साइड पे जाते हैं ना तब जल्दी उठना रहता है, बाकी छुट्टी रहती है उस दिन हम लोग लेट ही उठते हैं और सारा काम लेट ही होता है। पर साइड पे जाना होता है तो साढ़े चार बजे या चार बजे तो उठना ही पड़ता है। और आजकल क्या है ना कि लाइट भी नहीं रह रही है तो प्रॉब्लम रहती है सुबह सुबह में। तो यहाँ पे लगभग काम मेरा सारा ख़त्म हो ही गया है, थोड़ा बहुत काम रहा उसको मैं जल्दी जल्दी ख़त्म कर लेती हूँ। और अभी मुझे साइड पे जाना है, टाइम भी लगभग हो गया है, तो अभी मैं बस निकलने वाली हूँ।
तो फ्रेंड्स, आपने पिछले कुछ सेकंड में आपने नोटिस किया होगा कितना अच्छे से वॉइस रहती है ना चारों तरफ में, कोयल वगैरह और चिड़ियाओं की चहचहाट वगैरह। तो ये सुबह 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 में इतना अच्छा लगता है सच में, जाते हैं ना तो रास्ते में, इसीलिए मैंने उस वॉइस को म्यूट नहीं किया था। मैंने कहा कि हाँ आप भी फील करो उसको सुबह सुबह कि हाँ गाँव में किस तरीके का वो रहता है। शहरों में हम रहते हैं ना तो चारों तरफ गाड़ी वगैरह इनकी सुनने को मिलते हैं साउंड वगैरह, तो गाँव में आए एकदम फील कीजिए कितना अच्छा लगता है सुबह सुबह का। तो अब साइड पे हम लोग पहुंच गए सुबह सुबह और सुबह का काम हमारा हो गया है। फिर हमने यहाँ पे देखिए एक दीदी है ना, वो बॉटल की बुनाई कर रहे हैं। तो बस मैंने भी इनके साथ रह के थोड़ा बहुत तो सीखा है, वैसे मेरे को समझ में आ गया है, पर इनके जितना स्पीड मेरे को नहीं बनाना आता। और वो इतना अच्छे से एकदम बारीकी से बनाते हैं, बहुत अच्छा बनाते हैं। और अब इसको देख के मैंने आज सोचा है कि मैं भी लेकर आऊँगी एक बॉटल और मैं भी ये है ना इससे बनाऊँगी ज़रूर। टाइम पास हो जाता है, अच्छा लगता है इससे। और इसमें ना पानी ठंडा रहता है। देखिए ये हमारे जंगल में रहते हैं ना तब का हमारा छोटा फ्रीज़ है, इतना ठंडा पानी रहता है ना सच में। इसमें पानी भर के इसको साइड से गीला कर दीजिए, जैसे फ्रिज की बोतल रहती है उतना ठंडा पानी इसमें रहता है। ये खेत पे वगैरह जाते हैं या जंगल में कहीं भी जाते हैं ना तो इसमें पानी आराम से हम लोग ले जा सकते हैं। और बॉटल भी ये बड़ी वाली है। यहाँ पे कोई आ गए थे इसीलिए मैंने घूंघट कर लिया यहाँ पे। इन्होंने बीच बीच में है ना अलग अलग कपड़ा डाल के अलग अलग से इन्होंने डिज़ाइन भी बनाई है, तो वो लुक बहुत प्यारा दे रही है। देखिए आप, दो चार कलर दीदी ने ऐड किए हैं इसके अंदर। तो वही हम लोग भी बैठे बैठे यही काम कर रहे थे। अब मेरा सुबह सुबह का काम हो गया था वहाँ पे, तो फिर तब ये रेस्ट कर रहे थे, उनके साथ फिर मैंने भी सीखा ये। वैसे ज़्यादा हार्ड नहीं है ये बनाना, पर एक हाथ से बनाने, इनके दीदी के हाथ की सफाई बहुत ही अच्छी है। ये बारीकी से और इतना फिनिशिंग से इनका वर्क है ना, इन्होंने आगे भी एक दो बॉटल बनाई थी। अभी नीचे सब लोग नीचे ही काम कर रहे थे, तब तक हम लोग इधर ऊपर थे बैठे थे। और हमारा छोटा सा है ना, हम लोगों ने वहाँ पे एक छोटा सा घर भी बनाया है, ये आप देख सकते हैं ना, पत्ते वगैरह डाल के। वहाँ पे धूप बहुत रहती है साइड पे, तो सबने मिलके इतना प्यारा, अभी इसके पत्ते सूखे हैं, बाकी बहुत ही मस्त लग रहा था जब बनाया था उस दिन।
इसमें हाथ दर्द करने लग जाता है बनाते बनाते। आपको बॉटल कैसी लगी आप बताना ज़रूर है ना। और ये देखिए यहाँ पे इधर साइड में हमारे चल रहा है काम। दो दिन पहले बारिश आई थी तो अभी हल्के हल्के से पत्ते इनके ग्रीन होने लगे हैं। अभी वैसे उतनी ज़्यादा बारिश नहीं आई थी, पर थोड़ी सी ठंडक तो हुई है कि हाँ मौसम की पहली बारिश तो आ गई है। तो यहाँ पे मैं गई थी इन सबको मतलब सब लोग काम कर ही रहे थे वैसे तो वहाँ पे बताने के लिए किस तरीके से क्या करना है। और आज मैंने पूरे दिन का क्या करते हैं ना, वो व्लॉग मैंने आपके साथ में शेयर किया है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कर देने का और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करना। और बस इसके बाद मैं ज़्यादा कुछ नहीं किया था, हमारा मतलब काम वगैरह हो गया था। साइड पूरा दिन यहाँ निकल जाता है तो यहाँ की मैं ज़्यादा वीडियो नहीं बनाती। पूरे दिन काम में रहते हैं तो फिर क्या बनाना रहता है तो इसीलिए यहाँ पे दोपहर को एक बजे के बाद हमारे यहाँ पे छुट्टी वगैरह हो जाती है, वापस दोपहर की अटेंडेंस वगैरह होती है और उसके बाद में छुट्टी हो जाती है हमारी। यहाँ पे पूरे दिन घूंघट में रहना पड़ता है मतलब जैसे यहाँ पे बुज़ुर्ग वगैरह रहते हैं ना तो उनके सामने घूंघट में बात करते हैं मतलब पर घूंघट में रहना पड़ता है यहाँ पे। तो बस यहाँ ऊपर आ गई थी मैं और नीचे सब लोग नीचे ही थे उस साइड में और तो उसके बाद में दोपहर की अटेंडेंस हमारी हो गई और इतना सब लोग आज मैं यहीं पे मेरा व्लॉग ख़त्म करूँगी। और आपको मैं पहले भी बोली थी, वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ आप लाइक शेयर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। गांव की छोटी छोटी सी बातें मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।